नमस्कार ATOZDISHES Usha korjani में आप सबका स्वागत है। आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ एक इतने मज़ेदार से पकौड़े, और ये हर घर में बनते होंगे, पर आज जैसे मैं बताने जा रही हूँ ना, आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत ही मज़ा आ जाएगा। ये है आलू के पकौड़े जो खाने में इतने टेस्टी लगते हैं ना, और ये कुछ अलग तरीके से बनाए गए, थोड़े से अलग-अलग चीज़ें मैंने डाली हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। उसके लिए दो बड़े आलू लीजिएगा, देख सकते हैं बड़े आलू लेंगे ना तो जो पकौड़े हैं वो अच्छे लगेंगे दिखने में और अच्छे से होंगे भी। तो देखिए छिलका निकाल लेना है और इसे काटना है। अब देखिए आलू के जो पकौड़े होते हैं ना, उसमें सिर्फ एक बात का ध्यान रखना होता है कि जो आलू है ना उसे मोटा ना काटे, क्योंकि इसके ऊपर एक बेसन की कोटिंग आती है, उसे आप कितना भी करो उसे तलने में आलू आपका गलेगा नहीं अगर आप मोटा काटेंगे, इसलिए पतला पतला काटें और इसे दो से तीन पानी से अच्छे से वॉश कर लें। देखिए इस तरह से आलू को लंबा पकड़ना है और लंबा लंबा पतला पतला काटना है। उसके बाद देखिए दो से तीन पानी से वॉश करने के बाद एक साफ़ कपड़े पर हर आलू के टुकड़े को निकालें और अच्छे से इसे देखिए इस तरह से पोंछ लें। बिल्कुल भी आलू के जो ये टुकड़े हैं ना वो गीले नहीं होने चाहिए, एकदम ड्राई कर दीजिए ताकि ऊपर जो बेसन की कोटिंग है ना तो वो अच्छे से लगे। देखिए आलू के हर टुकड़े को मैंने अच्छे से पोंछ लिया है। अब हम गोल बनाएँगे, तो उसके लिए प्लेट या फिर बाउल ले लें, इसके अंदर डाल दें एक कप बेसन और एक चौथाई कप चावल का आटा। इससे काफ़ी कुरकुरे बनते हैं। स्वाद के अनुसार नमक, चौथाई चम्मच या चुटकी भर हींग, एक चौथाई चम्मच काली मिर्ची पाउडर, आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, आधी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चौथाई चम्मच जीरा और आधा चम्मच कलौंजी। बहुत ही अच्छा स्वाद आता है। एक चौथाई चम्मच अदरक लहसुन के पेस्ट और थोड़ा-थोड़ा करके पानी डालेंगे और अच्छे से मिलाते जाएँगे। इस तरह से आप मिक्सर की मदद से या फिर हाथों की मदद से अच्छे से मिलाते जाएँ। एकदम लम्स फ्री बैटर आपको बनाना है, यानी कि गुठलियाँ नहीं होनी चाहिए, पर आपको ध्यान ये रखना है। और दूसरी बात, पकौड़े बनाते वक्त आलू के पकौड़े जब आप बना रहे तो इसके लिए गोल है ना वो ना ही ज़्यादा गाढ़ा होना चाहिए और ना ही ज़्यादा पतला, मीडियम बनाना है, इसलिए थोड़ा-थोड़ा कर कर ही पानी डालें। एक कप जितना मेरा पानी इस्तेमाल हुआ है, देख सकते हैं इस तरह से गोल तैयार है। पकौड़े तलने के लिए मैंने तेल गरम करने रख दिया है, ये अच्छे से गरम भी हो रहा है। और यहाँ पर ना अब ये आलू के टुकड़े लेंगे और देखिए गोल कुछ इस तरह से होना चाहिए। देखिए दोनों तरफ अच्छे से गोल लग गया है। तो बस गरम गरम तेल में पकौड़ों को डालना है, ऊपर से तेल डालते जाए, पलटते जाए, एकदम क्रिस्पी क्रिस्पी हो जाए। और आप देखिए कितने बढ़िया से फूल भी रहे हैं, ऊपर से सुनहरा कलर आ जाए तब तक इसे फ्राई कर ले, यानी कि तल ले। आपको इतना मज़ा आ जाएगा ना। अब देखिए जैसे कि मैंने आपको कहा कि हम सभी बनाते हैं पकौड़े तो आलू के, पर इसके अंदर जैसे कि मैंने कलौंजी ऐड की है उससे ना काफ़ी अच्छा स्वाद आता है।
ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इसी तरह से जो बाकी बचे पकौड़े हैं हम वो भी बना लेंगे। अब अगर आपके पास बड़े आलू अवेलेबल नहीं है तो आप छोटे आलू भी ले सकते हैं, तो उसके पास छोटे टुकड़े निकलेंगे, बाकी बन तो जाएंगे ही। यहाँ पर बनकर तैयार है, इसे केचप या कोई भी चटनी के साथ सर्व कीजिए। बहुत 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 ही मज़ेदार लगते हैं। बच्चे हो या बड़े सभी खाना पसंद करेंगे। ट्राई कीजिएगा और जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you for watching.